दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरोना काल के दौरान भी घर बैठे बैठे कुछी समय में मोटी रकम कैसे कमा सकते हैं दोस्तो यदि आप उन लोगों में से हैं जो पुराने नोटों सिक्कों को अपने पास जमा करके रखना पसंद करते हैं तो ये शोक आपकी कमाई का जरिया भी बन सकता है दोस्तो आज हम आपको ऐसे ही एक पांश दस रुपे के पुराने नोट के बारे में बताएंगे जिनें बेच कर आप कुछ ही मिन्टों में लगपती बन सकते हैं दोस्तों हम जिस नोट की बात कर रहे हैं पैनोट काफी पुराना और दुल्लब माना जाता है दोस्तों यदि आपके पास वह एक रुपे का नोट है जिस परसन 1957 के गवनर रहे हम पटेल का साइन कुए नोट है और इसके साथ साथ ही उस नोट का सीरियल संख्या एक दो तीन चार पांच छे है तो इस एक रुपे के नोट के बदले आपको लगबग पचास हजार रुपे तक मिल सकते हैं यदि आपके पास यह दुल्लब नोट है तो आप इस नोट को कोईन बजार वेबसाइट में बेश सकते हैं दोस्तों वहीं बात करें पांच रुपे की नोट की तो इस पांच रुपे के नोट में लाश्ट की यंक्त संख्या साथ आठ छे लिखा हुआ हो और साथ सातिस में ट्रेक्टर भी बना हुआ हो तो आप इस पांच रुपे के दुलब नोट के बदले कुछी मिन्टों में 30,000 रुपे या उससे ज़्यादा रुपे कमा सकते हैं दोस्तों इस पुराने नोट को आप कोईन बजार में असानी से बेश सकते हैं दोस्तो कोई बजार आपको इस पुराणे नोट के बदले कहीं गुणा पैसे कमाने का मुखा दे रहा है दोस्तो अगर बात करें 10 रुपे के पुराने नोट की तो इस 10 रुपे के नोट को बिटिश आशन के दोरान जारिक किया गया हो इसके साथ साथ इस नोट के दोनों साइड अंग्रेजी में 10 रुपीज लिखा हुआ हो और साथ ही दस रुपे के इस नोट पर अशोक तम और दूसी तरफ नाव रखी हुई हो तो आप इस दस रुपे के नोट के बदले कुछ इमिन्टों में 20 से 25 जार तक आसानी से कमा सकते हैं दोस्तों यदि आपके पास यह तीनों नोट है तो आप कुछ इमिन्टों में लाखो या उस से जादा रुपे कमा सकते हैं दोस्तों जानकारी अगर अच्ची लगी हो तो वीडियो को लाइक करे और शेयर करे और हमें मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्क्राइब जरूर करें